बहुत बड़ा मैच आने वाला है और बहुत बड़ा वीक आने वाला है। इनफैक्ट इस साल के लालिगा का सबसे इंपॉर्टेंट वीकेंड आने वाला है। बार्सिलोना फेस करने वाली एथलेटिको मैड्रिड को और रियल मैड्रिड फेस करने वाली है सिविया को जस्ट एक दिन बाद। और ये जो दोनों मैचेस है ना, ये पूरा हंड्रेड परसेंट डिसाइड कर देंगे कि कौन विनर होने वाला है। अगर हम लोग इस टाइम पे परफॉर्म करते हैं, अगर हम लोग इस टाइम पे अपना खून पसीना एक करके पूरी मेहनत के साथ इस गेम में घुसते हैं और ये गेम जीतते हैं, तो फिर अपने को लालिगा जीतने से कोई नहीं रोक सकता। एकदम सीधी सी बात बोल रहा हूँ मैं, हम लोगों को एकदम फोकस रहना है, हम लोगों को इतने इंपॉर्टेंट मैचेस में स्लिप अप नहीं करना है और कुछ भी करके मैच हम लोग को जीतना पड़ेगा। और ये मैच बहुत ज़्यादा इंटरेस्टिंग होने वाला है क्योंकि एथलेटिको मैड्रिड तगड़ी टीम है, स्ट्रॉन्ग टीम है भैया। इतने टाइम तक वो लोग लालिगा के टॉप पे थे, हालांकि बाद बाद में वो लोग बॉटल कर दिया, बट अभी भी टीम तगड़ी है उनकी। वो लोग स्ट्रेटजी के साथ खेलते हैं, प्लानिंग के साथ खेलते हैं, दुनिया को पता है उनकी प्लानिंग क्या है। और दूसरी तरफ बार्सिलोना, बार्सिलोना भी ठीक ठाक फॉर्म में चल रही है, अभी अभी थोड़ा स्लिप अप कर गई थी, बट बार्सिलोना ने जिस हिसाब से रिकवर किया है, बार्सिलोना जो इतने पीछे तेरहवें चौदह नंबर से वापस आई है इतने ऊपर, तो दोनों टीम्स है तो तगड़ी, तो इसलिए गेम तो जबरदस्त होने वाला है। और दोनों टीम्स के मैनेजर वो लोग भी जोरदार है, उनके पास भी दिमाग है, अच्छे तगड़े मैनेजर है दोनों लोग। एक तरफ अपने कोमन चाचा है जिन्होंने बार्सिलोना को पूरा हंड्रेड परसेंट ट्रांसफॉर्म कर दिया है, पूरी टीम की मेंटेलिटी चेंज कर दी है, नए नए प्लेयर्स को टीम में अंदर इंड्यूस कर दिया है, उनके अंडर में टीम कॉन्फिडेंस के साथ उतरती है, उनके अंडर में टीम का माइंडसेट इतना चेंज हो जाता है कि एक हाथ गोल खा भी गए ना तो भी कोई चिंता नहीं है, क्योंकि हम लोग को पता है कि हम लोग कम कर सकते हैं। ये चीज कर दिया रोनाल्ड कोमन ने, बहुत ज्यादा टीम को इंप्रूव कर दिया। बट दुख की बात है कि कोमन चाचा बेंच पे रहेंगे ही नहीं, क्योंकि ऑब्वियसली सस्पेंडेड है दो गेम्स के लिए और इस गेम इतने इंपॉर्टेंट गेम में भी वो बाहर रहने वाले। दूसरी तरफ है अपने डिएगो सिमियोनी भैया, जिनका रिकॉर्ड बार्सिलोना के खिलाफ उतना अच्छा नहीं रहा है। हालांकि इस लालिगा में हम लोग उनसे ऑलरेडी एक बार हार चुके हैं, बट फिर भी सिमियोनी भैया के सर पे थोड़ा प्रेशर तो रहेगा, क्योंकि इतनी इंपॉर्टेंट लीड को लोग बॉटल कर चुके हैं, यूसीएल से वो लोग बाहर हो चुके हैं, इसलिए उन लोगों को कुछ भी करके लालिगा जीतना ही है, नहीं तो हो सकता है अगले बार सेक हो जाए। बेसिक बात कि दोनों कोचेज अपनी जॉब के लिए खेलने वाले हैं, सीधी सी बात है। आते और अब थोड़ा सा गेम में घुसते हैं, थोड़ा फॉर्मेशन वगैरह अपन लोग देख लेते हैं। तो Atletico Madrid three at the back खेलती है। एथलेटिको मैड्रिड का सिस्टम हम सबको पता है, low block, park the bus की अगर डेफिनेशन तुम लोग गूगल पे डालोगे तो तुम लोग को वहाँ एथलेटिको मैड्रिड नंबर वन पे नजर आएगी। हमेशा वो लोग पार्क the bus करते हैं, टीम को कॉम्पैक्ट करने का ट्राई करते हैं, थ्री एट द बैक खेलते हैं। उनके दोनों विंग बैक्स वो भी एकदम पीछे ही जुड़े आते हैं, उनके जो दोनों डिफेंसिव मिडफील्डर्स है वो भी अंदर ही आ जाते हैं। बेसिक बात, लुइस सुआरेज को छोड़ के सबके सब उनके पीछे ही आ जाते हैं और जैसे ही उनको ब्रेक मिलता है भागो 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 भागो, काउंटर अटैक कर दो, गोल मार दो, मैच जीत जाओ। बेसिक स्ट्रेटजी, दूसरे गोल मत मारने दो, खुद भी एक हाथ गोल दो गोल मिल जाए तो दो गोल मार दो और गेम को जीत जाओ। उनकी टीम में खासियत क्या है? उनकी टीम की खासियत है सबके सब फिजिकल है, सबके सब एकदम मतलब बॉडी बिल्डर, सबके सब एकदम हैवी ड्राइवर लोग भरे पड़े हैं उनकी टीम में। सब लोग पूरी जी जान लगा देते हैं, सब लोग एकदम मतलब धक्का मुक्की जो करना है करो, बट ओपोनेंट को गोल मत मारने दो, ये उनकी बस स्ट्रेटजी है। यार चलो बार्सिलोना का फॉर्मेशन देख लेते हैं और मेरे हिसाब से फॉर्मेशन करीब करीब सेम ही रहेगा, बस दो ही जगह है जहां पे हम लोग श्योर नहीं है कि कौन खेलेगा, क्योंकि अभी बीच में रिपोर्ट्स आ रही थी कि सर्जिनियो डेस्ट थोड़े थोड़े डिस्कम्फर्ट के साथ खेल रहा है, तो हो सकता है सर्जिनियो डेस्ट को ऑस्कर मिंगेजा रिप्लेस कर ले, बट अगर सर्जिनियो डेस्ट खेलता है तो सेंटर बैक पोजीशन में कौन कौन खेलेगा? पीके की जगह फिक्स है, मेरे हिसाब से लॉन्गले की भी जगह फिक्स है, दोनों ठीक ठाक ही खेलते आ रहे हैं अभी रिसेंट गेम्स में, और रोनाल्ड अराउहो खेलेगा।
कि मिंगेजा खेलेगा, कौन खेलेगा सेंटर बैक पे, और बहुत ज़्यादा इंटरेस्टिंग हो जाती है क्योंकि दोनों के दोनों ना अपनी अपनी जगह एकदम अच्छे प्लेयर है, एकदम टॉप लेवल के प्लेयर है। ऑस्कर मिंगेजा को देख लो, आगे जाता है बॉल लेके, डिफेंडिंग के टाइम भी पेस है उसके पास, अच्छा खासा रोक लेता है, बीच में एक हाथ दो गलतियां कर देता है, ठीक है कोई दिक्कत नहीं है, बट ओवरऑल एक अच्छा डिफेंडर है। दूसरी तरफ Ronald Araujo, Ronald Araujo set pieces में बहुत ज़्यादा अच्छा है, बॉल बन के खड़ा रहता है डिफेंडिंग के टाइम, कोई भी अभी तक उसको ड्रिबल पास नहीं किया। तो यही एक बेसिक क्वेश्चन रहेगा कि सेंटर बैक में थर्ड प्लेयर कौन खेलने वाला है। बाकी जो मिडफील्ड रहेगी वो तो पूरी की पूरी सेम ही रहेगी, डियोंग, बुस्केट्स और पेड्री की। लेफ्ट हैंड साइड पे अल्बा खेलेगा और अब टॉप मेसी खेलेगा और ग्रीजमैन खेलेगा, दोनों ही एकदम तबला तोड़ फॉर्म में चल रहे हैं, दोनों ही अच्छे फॉर्म में चल रहे हैं, तो उनके भी चेंज होने का तो कोई चांस है ही नहीं। अब देख लेते हैं गेम के टैक्टिक्स क्या है, क्योंकि बहुत खतरनाक टैक्टिक्स होने वाले हैं इस गेम में, क्योंकि दोनों मैनेजर्स अपना दिमाग लगाएंगे। मैंने पहले ही बता दिया दोनों कितने टॉप लेवल के मैनेजर्स हैं। तो सबसे पहले हम लोग देख लेते हैं कि बार्सिलोना की अटैकिंग टैक्टिक्स क्या क्या रहेंगे। अब हम सब लोगों को पता है कि एथलेटिको मैड्रिड डीप ड्रॉप करेगी, कॉम्पैक्ट बन के खेलेंगे वो लोग, पूरा एकदम मतलब इतनों से स्पेस में कंजस्ट कर देंगे बार्सिलोना को, सफोकेट कर देंगे कि तुमको जगह ही नहीं देंगे, हम कहाँ से गोल मारो, ऐसा बोलेंगे वो लोग। बट उस प्रोसेस में तुम लोग उनके कोई भी मैच देख लो, सामने वाली टीम के जो फुल बैक्स हैं या जो विंग बैक्स हैं वो हमेशा फ्री रहते हैं, और यही चीज़ हमारे साथ भी होगी। हमारे जो दोनों विंग बैक्स हैं ये खाली रहेंगे, बाकी मेसी और ग्रीजमैन ये दोनों को एकदम अच्छे से कवर करके रखेंगे वो लोग, इनके खिलाफ चार पांच तो प्लेयर ये लोग रख देंगे ताकि ये लोग कोई मस्ती ना कर पाए, ठीक है। अब ऐसे टाइम में हम लोग क्या क्या कर सकते हैं, देखो यार नंबर वन चीज़, हमारे विंग बैक्स खाली हैं तो इन लोगों को अंदर घुसना पड़ेगा, इन लोगों को अंदर घुसना पड़ेगा, इन लोगों को गोल की तरफ घुसना पड़ेगा और गोल मारने का ट्राई करना पड़ेगा, ठीक है। क्योंकि ये लोग खाली बैठे हैं, इन लोगों को चिप्ड बॉल्स मिलनी चाहिए, इन लोगों को चिप्ड बॉल्स मिलनी चाहिए। कौन देगा? बुस्केट्स दे सकता है, पेड्री दे सकता है, फ्रेंकी डियोंग दे सकता है, ग्रीजमैन दे सकता है, मेसी दे सकता है। ये सब के सब तो बीच में खड़े हैं ना, सबके सब बीच में हैं, तो ये सब लोग इन दो प्लेयर्स को प्रोवाइड करो और इन दोनों को मिस नहीं करना है, इन दोनों को अपॉर्चुनिटी को मिस नहीं करना है और गोल मारना है, ठीक है। ये नंबर वन चीज़ हो गई कि ये लोग अंदर घुसें। दूसरी चीज़, क्रॉसेस देने पड़ेंगे, और क्रॉसेस देने से भी इंपॉर्टेंट ये है कि हमारा कोई प्लेयर बीच में रहे यार, क्योंकि लास्ट गेम में भी हम लोग देखे क्रॉसेस तो बहुत आ रहे थे, जॉर्डी अल्बा क्रॉस पे क्रॉस, क्रॉस पे क्रॉस दे ही आ रहा था, बट कोई बीच में था ही नहीं ना, कोई बीच में था ही नहीं, तो क्रॉस देने का मतलब क्या अगर हम लोग गोल ही ना मार पाए तो, है ना। इसलिए हमारे प्लेयर्स को अंदर घुसना पड़ेगा भाई साहब, ठीक है ना, चाहे फ्रेंकी डियोंग हो चाहे पेड्री हो, और पेड्री स्पेशली बोल रहा हूँ मैं, पेड्री हम लोग देखते हैं कि ज़्यादा बॉक्स में नहीं घुसता हो, तो पेड्री को और बॉक्स में घुसना पड़ेगा, ग्रीजमैन को इन बिहाइंड रन निकालने पड़ेंगे, ताकि ऑब्वियसली जो भी क्रॉस आया यार, कम से कम दस क्रॉस आ रहे तो एक गोल तो पड़े, कम से कम गोलकीपर एक बार रोक तो ले तुम्हारी बॉल को, ठीक है ना। बेसिक इतनी चीज़ करनी है। अब तीसरी चीज़ हम लोग क्या कर सकते हैं, लॉन्ग शॉट्स। हर वीडियो में मैं यही चीज़ बोलता हूँ कि लॉन्ग शॉट्स लो, लॉन्ग शॉट्स लेने पड़ेंगे किसी भी हालत में। पेड्री को लेने पड़ेंगे, मेसी को लेने पड़ेंगे, ग्रीजमैन को लेने पड़ेंगे, डियोंग को लेने पड़ेंगे, सबके सबको लॉन्ग शॉट्स लेने पड़ेंगे, क्योंकि यार इतने ज़्यादा कॉम्पैक्ट रहते हैं वो लोग, और मान लो कि उन क्योंकि यार इतने ज़्यादा कॉम्पैक्ट रहते हैं वो लोग, और मान लो कि उन लोगों ने हमारे विंग बैक्स को भी एकदम अच्छे से घेर लिया, उनको भी एकदम अच्छे से कवर कर लिया, और हम लोग फिर वहाँ से बैक पासिंग शुरू कर देते हैं। मैक्सिमम गेम्स में होता है कि जॉर्डी अल्बा और स्पेशली सर्जिनियो डेस्ट बैक पासिंग शुरू कर देते हैं, तो उसके बाद हम लोग क्या कर लेंगे, उसके बाद तो कोई रन्स नहीं बना पाएगा, उसके बाद कोई डिब्बे में नहीं घुस पाएगा, कोई क्रॉसेज अंदर नहीं आएंगे, तो उस टाइम क्या करना पड़ेगा, उस टाइम लॉन्ग शॉट्स लेने पड़ेंगे। लॉन्ग शॉट्स लेने से अपना तो कॉन्फिडेंस हाई होता ही है, पर सामने वाला का भी कॉन्फिडेंस डाउन होता है ना।
है ना? वो लोग थोड़े ओपन अप होंगे, वो लोग क्या करेंगे, अरे भाई आगे आ जाओ थोड़ा, इसको मारने से रोको, ऐसा बोलेंगे वो लोग, है ना। और इसके चक्कर में कहीं ना कहीं टीमें ब्रेक होती है यार। और एक आध बार तुक्के से गोल चला ही गया लॉन्ग शॉट में तो अच्छी बात है ना, इतनी जो प्रैक्टिस करते हैं लॉन्ग लॉन्ग शॉट की हम लोग ट्रेनिंग वीडियोस में देखते हैं, क्या फायदा उसका अगर हम लोग मैच में ले ही नहीं रहे, तो लॉन्ग शॉट्स तो लेने पड़ेंगे। अब यार अपन डिफेंडिंग की बात कर लेते हैं, क्योंकि हम सबको पता है कि बार्सिलोना सबसे ज़्यादा वीक डिफेंडिंग के टाइम ही होती है। तो एक चीज़ तो मैं बोलूँगा कि जेरार्ड पीके को आगे नहीं जाना है बेटा, बेटा पीके आगे मत चले जाना, प्लीज़ प्लीज़ आगे मत जाना पीके, क्योंकि सुआरेज वहाँ पे खड़ा रहेगा, सुआरेज इंतजार करता रहेगा कि कब मेरे को बॉल मिले और कब मैं दौड़ूं और कब मैं मारूं गोल। इस चीज़ का सुआरेज इंतजार करता रहेगा। पीके की रिस्पॉन्सिबिलिटी है कि वो सुआरेज को रोके और उसके लिए पीके को पीछे रहना पड़ेगा। अगर पीके आगे गया, यहाँ से सुआरेज पीछे आएगा, गोल मार देगा। ये एक चीज़ हो गई। दूसरी, दूसरी बहुत इंपॉर्टेंट चीज़, इंटरसेप्शन। अगर तुम लोग रिसेंटली रियाल मैड्रिड और चेल्सी वाला मैच देखे हो तो तुम लोग देखे होगे कि रियाल मैड्रिड वाले बहुत बार काउंटर अटैक सॉर्ट ऑफ या फिर थ्रू बॉल्स देने का ट्राई कर रहे थे। बेसिकली क्या कर रहे थे चेल्सी वाले प्लेयर्स, उनके मिडफील्डर्स रोक ले रहे थे, इंटरसेप्ट कर दे रहे थे बॉल को, मतलब पूरा लेट लूट के स्लाइड टैकल मार के जो भी है रोक दे रहे थे बॉल को। और यही चीज़ हम लोग को भी करनी पड़ेगी। बुस्केट्स का बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट रोल है। बुस्केट्स की रिस्पॉन्सिबिलिटी रहेगी कि भाई पूरा भाग इस गेम में, पूरी जितनी एनर्जी है ना पूरी दिखा दे, और जितनी भी बॉल्स आगे जा रही है उन बॉल्स को बुस्केट्स को रोकना पड़ेगा। और बुस्केट्स के साथ साथ ऑब्वियसली पेड्री और फ्रेंकी डियोंग को भी हेल्प करनी ही पड़ेगी इन सब चीज़ों में। और तीसरी बेसिक बात तो हम सबको पता ही है कि बहुत ज़्यादा हाई लाइन मत रखो, नहीं तो उन लोग के तीन तीन प्लेयर्स हैं यार। योरेंटे कितने फॉर्म में चल रहे हैं देख रहे हो तुम लोग। एक बार अगर काउंटर अटैक कर दिया तो क्या, अगर वो लोग एक गोल मार दिए तो क्या, फिर वो लोग तो और अंदर डीप बैठ जाएंगे, फिर तो और उन लोग को तोड़ना मुश्किल हो जाएगा। तो बेसिक बात यही है कि हम लोग को डिफेंडिंग में बहुत ध्यान से खेलना पड़ेगा, ज़्यादा आगे नहीं जाना है, पीछे रहो, बॉल को इंटरसेप्ट करना है, उनको थ्रू बॉल्स नहीं देने देनी है, बस बेसिक सी बात है, बात खत्म। और गेम काफ़ी हार्ड होने वाला है, ठीक है ना। कुछ लोग सोच रहे हैं कि ये ईजी विन होगी, तो ये ईजी विन हमारे लिए बिल्कुल नहीं होने वाली। बहुत बहुत जद्दोजहद करनी पड़ेगी हम लोग को, एकदम अच्छे से खेलना पड़ेगा। बट मेरे को लग रहा है हम लोग खेल लेंगे, पता नहीं कैसे, मतलब अंदर से थोड़ी थोड़ी ऑप्टिमिज्म की फीलिंग आ रही है, तो इसलिए मेरा स्कोर लाइन प्रेडिक्शन है Barcelona two Atletico Madrid one. अब देखो यार क्या होता है, बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट गेम है, पहले ही बोल चुका हूँ, ये गेम जीतना पड़ेगा। हालांकि यहाँ से हर ही गेम जीतना पड़ेगा, बट ये गेम जीत गए तो हमारे चांसेस और ज़्यादा हाई हो जाएंगे। और हम लोग को साथ ही साथ ये भी होप करना पड़ेगा कि सिविया रियाल मैड्रिड को हरा दे, बिल्कुल ठीक है। तो यार हम मिलते हैं मैच के बाद, तब तक मैच को इंजॉय करो और प्रे करो कि बार्सिलोना जीत जाए, ठीक है। विस्का एल बारसा।